दोस्तों, भारत सरकार की स्किल इंडिया मिशन की वजह से आज हमारे देश के युवाओं के अंदर कौशल विकास के प्रति जागरूकता आई है। जब हम अपने हुनर को पहचान लेते हैं और फिर उसे निखारते हैं तो हमारे लिए जीवन की राह आसान हो जाती है। कैसे, आइए देखते हैं।
देश में कौशल और कुशलता को सम्मान देने के लिए पहली बार विश्वकर्मा जयंती पर राष्ट्रव्यापी दीक्षांत समारोह आयोजित किया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कौशल दीक्षांत समारोह को संबोधित किया। चालीस लाख से ज्यादा छात्र वर्चुअल माध्यम से जुड़े और उन सभी को उज्जवल भविष्य की शुभकामनाएं दी गईं।
मेरे लिए गर्व की बात है कि आज विश्वकर्मा जयंती पर मुझे आप जैसे नौजवानों के साथ, जिनके हाथ में हुनर है, कौशल है और बहुत बड़े सपने हैं, उनसे बात करने का अवसर मिला है। भगवान विश्वकर्मा के आप पर निरंतर आशीर्वाद बने रहे, आपका स्किल निरंतर विकसित होता रहे, विस्तारित होता रहे। इसी भावना के साथ आप सबको अनेक अनेक शुभकामनाएं। बहुत बहुत धन्यवाद।
प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने शनिवार को देश के युवाओं को स्किलिंग, रीस्किलिंग और अपस्किलिंग का मंत्र दिया और उन्हें बदलते समय के अनुरूप अपने कौशल को निरंतर उन्नत करने और नवाचार करने का आह्वान किया।
अपग्रेड करते रहे, इनोवेट करते रहे। अपने क्षेत्र में कौन सी नई स्किल सीखने से आपके काम की ताकत कई गुना बढ़ जाएगी, ये जानना भी बहुत जरूरी होता है।
आज देश में पहली बार दीक्षांत समारोह का कार्यक्रम हुआ है। इससे हम लोग को बहुत ज़्यादा खुशी मिल रही है और जितने भी हमारे इस फील्ड में काम कर रहे हैं, कौशल विकास में काम कर रहे हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा आगे जब उनको भी इस तरह का सर्टिफिकेट मिलेगा, पुरस्कार मिलेगा, तो उनको भी बहुत ज़्यादा खुशी मिलेगी। और मुझे इस बात की भी बहुत ज़्यादा खुशी है कि उनके द्वारा दिए गए कार्य को हमने बहुत आगे तक बढ़ाया और आज मैं बहुत अच्छे लेवल पे काम कर रही हूँ। पच्चीस से तीस हज़ार पर मंथ में कमाती हूँ और आगे मैंने बहुत सारी महिलाओं को भी मैं रोज़गार दे रही हूँ और train as a master trainer मैं ट्रेनिंग भी देती हूँ।
हमारे देश में पहला I T I उन्नीस सौ पचास में बना था।
बीते आठ वर्षों में देश में लगभग पाँच हजार नए I T I बनाए गए हैं। बीते आठ वर्षों में I T I में चार लाख से ज्यादा नई सीटें भी जोड़ी गई हैं। स्किल डेवलपमेंट के साथ ही युवाओं में सॉफ्ट स्किल्स भी सिखाया जा रहा है। युवाओं को हुनरमंद बनाने में I T I एक बड़ी भूमिका निभा रहा है और इंडस्ट्री के लिए जरूरी स्किल्ड फोर्स की पूर्ति कर रहा है।
मुझे स्टिचिंग करने का बहुत शौक़ था, तो मैंने स्टिचिंग करने के साथ साथ फैशन डिज़ाइनिंग का कोर्स किया। मैं इस फील्ड में आगे कुछ करना चाहती थी, तो मुझे निस्बर मैंने निस्बर्ट से ई डी पी ट्रेनिंग ली। ई डी पी ट्रेनिंग में हमें सब कुछ बताया गया कि हम कैसे लोन ले सकते हैं। तो निस्बर्ट ने हमारा बहुत सपोर्ट किया। हम मेरा लोन पास कराने में मेरा तीन लाख का लोन सैंक्शन हो गया है और इतने बड़े प्लेटफॉर्म में हमें आने का मौका मिला है। कौशल कौशल दीक्षांत समारोह पहली बार हुआ है और हमें इसमें आने का मौका मिला है। मैं प्रधानमंत्री जी का धन्यवाद करना चाहूँगी कि उन्होंने हमें इतने बड़े प्लेटफॉर्म में आने का मौका दिया है।
पहली बार I T I के छात्रों के लिए आयोजित दीक्षांत समारोह की वजह से युवाओं में अलग ही उत्साह दिख रहा था।
मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि मैं यहाँ पे आई हूँ। मैंने नमदा क्राफ्ट ट्रेनिंग की है, उसमें कोर्स किया है और जो यहाँ वहाँ उससे ये फ़ायदे हैं, जो वहाँ पे बेरोज़गार है, बहुत से लोग वो ऐसे हैं जिनके पास रोज़गार नहीं है, इनसे उनको रोज़गार मिल सकता है। यूथ की जो प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो सकती है। हम चाहते हैं कि हम हमने सीखा है, हम चाहते हैं कि हम भी दूसरों को कल सिखा सकें। ये काम यहीं पे ना रुक जाए, आगे बढ़े। इसके लिए हम स्किल इंडिया को thank you कहना चाहते हैं।
युवाओं के कौशल को प्रमाण मिलने से उनके आत्मविश्वास में इजाफा हुआ है। युवा जब स्किल के साथ सशक्त होकर निकलता है तो उसके मन में ये विचार भी होता है कि कैसे वो अपना काम शुरू करे।
अभी तक मैंने हंड्रेड बच्चों को ट्रेनिंग दिया है और सबको प्लेसमेंट करवा दिया है, सब अभी जॉब कर रहे हैं। इस ट्रेनिंग सेंटर को आ, से पहले मैं एक छोटा मोटा ट्यूशन पढ़ाता था और फिर जब मैंने बॉस के साथ ये जुड़ा, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के तहत मुझे ट्रेनिंग सेंटर मिल गई बॉस की। और फिर जब मैंने ये अपना ट्रेनिंग सेंटर खुद का स्टार्ट किया तो पहले तो बहुत सारी चुनौती आई, प्लेसमेंट कैसे कराना है, बच्चे को कैसे ट्रेनिंग देना है, उसके बाद सब चीज़ मैनेज होते चले गया। फिर धीरे धीरे क्या हुआ कि <clears throat> लोगों में मेरी पॉपुलैरिटी बढ़ती चली गई हमारी बॉस के सेंटर की। अभी मोबिलाइजेशन में भी कोई दिक्कत नहीं आती है, ना ही मुझे कोई प्लेसमेंट में दिक्कत आती है।
स्वरोजगार की इस भावना को सहयोग देने के लिए आज भारत सरकार ने बिना गारंटी लोन दिलाने वाली मुद्रा योजना, स्टार्टअप इंडिया और स्टैंडअप इंडिया जैसी योजनाओं के जरिए उन्हें ताकत दी है।
हमारे सारे एपिसोड देखने के लिए विजिट कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल Aap ki Baat को। दोस्तों, अगर आप हुनरमंद बनना चाहते हैं और स्किल डेवलपमेंट के कोर्सेज करना चाहते हैं तो इस नंबर पर संपर्क कीजिए। साथ ही साथ आप नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के वेबसाइट पर भी लॉगिन कर सकते हैं।
आप देख रहे हैं डीडी नेशनल, नए भारत का नया दूरदर्शन।